अंजू और नसुरूला भले ही अपने रिष्टे के बारे में खुले आम बताने से चिजग रहे हैं लेकिन जनाब प्यार और इश्क ऐसी चीज़ है कि छिपाय नहीं शिपती अपने प्रेमी को पाने के लिए भारत से पाकिस्तान गई अंजू भले ही बार-बार ये कहती दिख रही है कि उसका और नसुरूला की शादी का कोई प्लैन नहीं है ना ही वो इसलाम धर्म कबूल करेगी नसुरूला तो अब तक वही बात दोहरा रहा है कि उसका और अंजू का सिर्फ दोस्ती वाला रिष्टा है पहले से शादी शुदा और दो बच्चों की मा अंजू ने अपने पूरे परिवार को छोड़ कर अपने प्यार को चुना दोनों की लाग कोशिशों के बाब जू नसुरूला सामने आया है जिसमें साफ साफ अंजू और नसुरूला का नाम लिखा है क्यों जूट बोल रहा है नसुरूला नसुरूला से जब अंजू से शादी का सवाल पूछा गया तो नसुरूला ने इस बात को सिरे से नकार दिया और कहा कि ये सभी जूटी अक्वा ह निकाह नामा हमारा नहीं है, हम कोर्ट के पास सुरक्षा मांगने गए थी क्योंकि अन्जू विदेशी है और उसकी जान को खत्रा है अब नसुरुल्ला की क्या लगती है अन्जू नसुरुल्ला से जब पूछा गया कि अन्जू आपकी कौन है, दोस्त, गल्फरेंड या बीवी इस पर नसुरुल्ला ने कहा कि अन्जू मेरी बेस्ट रेंड है और वो टूरिस्ट वीजा पर आई है और वो बस पाकिस्तान देखना चाहती है अन्जू से शादी नहीं हुई और ना ही उसने इसलाम कबूला है अन्जू क्यों सच से कर रही है इंकार? दूसरी ओर अन्जू से जब पूछा गया कि क्या वो अपने नसुरुला से शादी और इसलाम धर्म कबूल कर लिया है तो अंजु के इस से साफ इंकार कर दिया और कहा कि मैं वापस आने के लिए तैयारी कर रहे हूं और काज़ी कारवाई के लिए कोट गई थी यह दोनों भले ही निकाहवाली बात से मुकर रहे हैं लेकिन दोनों के शादे जिला अदालत में हुई और अंजु ने इसलाम अपना लिया है इस बात की पुष्टी पाकिस्तान में मालकुन डिवीजन के डियाईजी नासीर महमूद दस्ती ने की है जिला और सत्र नयायादीज डियाईजी मालकुन की अदालत में ही दोनों की शादी करवाई गए जिसके बाद दोनों को स्रक्षा भी दी गई है